नमस्कार, मैं हूं आपके संग nityam मंत्र यंत्र तंत्र vastu के विशेष कार्यक्रम के साथ। हम अपने जीवन में जो कुछ भी करते हैं, खाना खाते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, जो भी क्रिया करते हैं, काम करते हैं, एक्शन करते हैं, उसका प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ता है। ऐसे में खाना खाने का संबंध भी हमारे जीवन, हमारे भाग से है। हमारे शास्त्रों में भी खाना खाने के नियम को धन प्राप्ति से जोड़ा गया है। ऐसा मानते हैं कि अगर आप शास्त्र के हिसाब से खाना खाएंगे, खाना खाने के पहले कुछ उपाय करेंगे या कुछ आप ध्यान रखेंगे और खाना खाने के बाद भी आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखते हैं, तो निश्चित रूप से आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। तो आज हम आपको कुछ ऐसे ही खाना खाने के पहले क्या करना है, खाना खाने के बाद क्या करना है और आयुर्वेद के हिसाब से आपको किन नियम का पालन करना है ताकि आपका स्वास्थ्य भी अच्छा हो, धन की कमी नहीं हो और आपका भाग भी प्रबल हो। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे रोज खाना खाने से पहले क्या तीन काम आपको करना है ताकि आपके जीवन में कभी भी धन की कमी ना हो। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर ले तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। अमीर हो या गरीब, खाना खाते समय हर इंसान को कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए। इससे ना सिर्फ आपका भोजन का सम्मान आप करेंगे, बल्कि इससे कभी भी आपके पास धन की या खाने की कमी नहीं होगी। कहते हैं अपने सामने रखे खाने की थाली का कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए। इसी भोजन के लिए हर व्यक्ति दिन रात मेहनत करता है। भोजन हर व्यक्ति की आवश्यकता है, जिसके बिना जीवन जीना संभव नहीं है। अमीर हो या गरीब, खाना खाते समय हर मनुष्य को कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए। हम लोग ये जानेंगे कि अगर आप चाहते हैं कि आपका भाग हमेशा अच्छा बना रहे, भाग साथ दे, जीवन में कभी पैसों की तंगी ना आए, तो कुछ नियम जो शास्त्रों में बताए गए हैं, इस नियम का पालन आपको खाना खाते समय, खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद अवश्य करना चाहिए। साथ में आयुर्वेद के कुछ नियम है, इसका भी पालन अगर आप करेंगे तो हमेशा आप स्वस्थ बने रहेंगे। सबसे पहली चीज है कि खाना खाने से पहले आपको क्या करना चाहिए। इसमें आपको सबसे पहली चीज जिसका ध्यान रखना चाहिए, जब भी आप खाना खाते हैं तो खाना खाने से पहले आप ये ध्यान रखें कि आपका मुंह पूर्व दिशा की तरफ होना चाहिए। अन्न की देवी मां अन्नपूर्णा को प्रणाम करें, इसके बाद खाना की शुरुआत करना है आपको। तीसरी चीज, खाना खाने से पहले प्रथम ग्रास गौ माता और देवताओं के लिए आप थोड़ा सा खाना निकाल करके जमीन पर रख दें।
थाली में उतना ही खाना आप लेना चाहिए आपको जितना आप खा सके। हमेशा ध्यान रखें, जूठन आपको थाली में नहीं छोड़ना चाहिए। बहुत लोगों की आदत होती है कि हमेशा जूठन थाली में छोड़ देते हैं। ऐसा जो भी करते हैं उसके जीवन में धन की कमी निश्चित रूप से होती है और एक ऐसा समय आता है कि उसके पास खाने की भी समस्या होने लगती है, जीवन में खाना भी नसीब नहीं होता है। इसलिए आप ध्यान रखें, जब भी आप खाना खाते हैं तो इन चीज़ों का ध्यान अवश्य रखें, तभी आप खाना की शुरुआत करें। अब जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, भोजन के लिए आप भगवान को धन्यवाद बोलें। जब आपकी खाने की थाली आपके पास आए तो उसके सामने हाथ जोड़ करके भगवान को उस खाने के लिए धन्यवाद कहें, या मन ही मन आप धन्यवाद बोल सकते हैं। माना जाता है कि जो खाना हमें नसीब होता है उसमें कहीं ना कहीं भगवान का हाथ जरूर होता है। इसलिए भगवान को शुक्रिया कहना आप ना भूलें। जब भी खाना आपके पास आए तो भगवान को धन्यवाद अवश्य करें कि आज मुझे खाना मिल गया है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसके साथ साथ खाना खाने से पहले आपको एक चीज़ का ध्यान और देना चाहिए। जब खाना खाने बैठे थाली आपके आसपास आ जाए तो आप थाली के चारों ओर जल जरूर घुमाएं। मान्यता है कि ऐसा करने से आपके आसपास मौजूद सभी बुरी शक्तियां शांत हो जाती है और खाना में प्रवेश नहीं करती है। खाना के माध्यम से वो आपके अंदर प्रवेश नहीं कर पाती है। इसलिए जब भी खाना का थाली आपके आसपास आए, आपके पास आए, तो आप जल जरूर थाली के चारों ओर घुमा लें, इससे आपको लाभ मिलेगा, खाना शुद्ध रूप से आपके अंदर जाएगा। तो मैंने आपको बताया कि खाना खाने से पहले क्या चीज़ों का ध्यान रखना है। ये बहुत आसान है, इन चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप इसे बहुत आसानी से कर सकते हैं। अब यह है कि खाना खाने के बाद आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहले चीज़, खाना खाने के बाद कम से कम एक हज़ार कदम आपको पैदल चलना चाहिए, टहलना चाहिए। और खाना खाने के आधे पौने घंटे के बाद ही आपको पानी पीना चाहिए। कम से कम 45 मिनट तो आपको रुकना ही चाहिए, तभी आपको पानी पीना चाहिए। ये आयुर्वेद के हिसाब से इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। अब शास्त्र के अनुसार, ज्योतिष के अनुसार खाना खाने के बाद आपको क्या नहीं करना चाहिए। सबसे पहला चीज, खाना खा करके जूठे बर्तन आपको नहीं छोड़ने चाहिए, उसे आप तुरंत ही धो लीजिए या किसी से धुलवा लीजिए। दूसरी चीज, खाना खाने के बाद खाना फेंकना नहीं चाहिए, खाना जूठन आपको थाली में नहीं छोड़ना चाहिए। खाना कोशिश करें जो भी खाना आप लेते हैं उसे आप पूरा पूरा खा लें। क्या होता है जब भी आप जूठन छोड़ते हैं, खाना फेंकते हैं, इससे माँ अन्नपूर्णा देवी का अपमान होता है, जिससे भविष्य में आपके भाग पर, आपके धन पर इसका असर पड़ता है।
अब जो महत्वपूर्ण बात है, आयुर्वेद के हिसाब से मैंने आपको शास्त्र के हिसाब से बताया कि खाना खाने के पहले आपको क्या करना है और खाना खाने के बाद आपको क्या नहीं करना है। अब जो महत्वपूर्ण बात है कि खाना खाने के तुरंत बाद आपको क्या-क्या चीज़ें नहीं करना चाहिए। अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आपका स्वास्थ्य तो अच्छा रहेगा ही, आयुर्वेद के हिसाब से ये चीज़ें हैं, और जीवन में अगर स्वास्थ्य अच्छा रहेगा तो भाग भी आपका साथ देगा और धन भी आपके जीवन में आएगा। तो खाना खाने के बाद प्रायः आपको ये चीज़ नहीं करना चाहिए, तुरंत पानी नहीं पीना चाहिए, फलों का सेवन भी आप ना करें। खाना खाने के तुरंत बाद आपको सोना भी नहीं चाहिए। खाना खाने के तुरंत बाद यौन क्रीड़ा भी आपको नहीं करना चाहिए, इसका भी ध्यान रखें। खाना खाने के तुरंत बाद जिम या योगा भी आप ना करें। खाना खा करके अंगड़ाई भी नहीं लगाएं, इसका भी ध्यान रखना है। खाना खाने के तुरंत बाद कोई दवा नहीं लेनी चाहिए। कम से कम 30 से 45 मिनट के बाद ही आपको कोई दवा लेना चाहिए। लेकिन कुछ दवा खाना खाने के बाद 10 मिनट बाद या 15 मिनट के बाद आप ले सकते हैं, ये आप डॉक्टर से सलाह लेकर करें। अब खाना खाने से संबंधित कुछ खास चीज़ भी है, खाना खाने से संबंधित कुछ प्रश्न है, उसका उत्तर भी हम आपको बताएंगे। एक एक करके प्रश्न मैंने लिया है, हमारे दर्शक हैं उनसे मैंने प्रश्न लिया है और उसके आधार पर मैं आपको उसका उत्तर भी बता रहा हूं। सबसे पहला प्रश्न है कि सुबह उठकर आपको कैसा पानी पीना चाहिए, तो इसका उत्तर है हल्का गर्म पानी पीना चाहिए। दूसरा सवाल है पानी पीने का क्या तरीका होता है, तो पानी पीना आप जब भी आप पानी पीते हैं तो सिप सिप करके पानी आप पीजिए और नीचे बैठ करके पानी पीजिए, खड़ा होकर के पानी आप ना पिए। और साथ ही एक ही बार में पानी आप गटागट ना पिए, हमेशा सिप सिप करके पानी आपको पीना चाहिए। तीसरा जो क्वेश्चन है यह है कि खाना कितनी बार आपको चबाना चाहिए। जब भी आप खाना खाते हैं तो कम से कम 32 बार आपको खाना चबाना चाहिए, तभी आपका खाना पचता है और पचने में सहायता ये प्रदान करता है आपको। बहुत लोग खाना मुंह में लेते हैं, 4-5 बार चबाते हैं और निगल जाते हैं, ऐसा आपको नहीं करना है। कम से कम 32 बार तो कम से कम आपको खाना चबाना चाहिए, उसके बाद इसको निगलना चाहिए। बहुत लोग एक सवाल बहुत ज़्यादा पूछते हैं, पूछते हैं कि पेट भरकर खाना कब खाना चाहिए। तो पेट भरकर खाना हमेशा सुबह में खाना चाहिए। जब भी आप खाना खाते हैं और पेट भरकर खाना चाहते हैं तो सुबह का खाना सुबह में जब भी आप खाते हैं तो पेट भर करके खा सकते हैं। अब देखिए पांचवा प्रश्न है कि सुबह का नाश्ता कब तक खा लेना चाहिए, तो इसका उत्तर है सूरज निकलने के 2.5 घंटे के अंदर ही आपको सुबह का नाश्ता कर लेना चाहिए।
छठवां क्वेश्चन है, प्रश्न है, सुबह खाने के साथ क्या पीना चाहिए? तो सुबह में आप खाने के साथ जूस ले सकते हैं। सातवां प्रश्न है, दोपहर को खाने के साथ क्या पीना चाहिए? तो दोपहर को खाने के साथ आप लस्सी या छाछ पी सकते हैं, ले सकते हैं। आठवां प्रश्न है, रात को खाने के साथ क्या पीना चाहिए? तो इसका उत्तर है दूध पीना चाहिए। नौवां क्वेश्चन है, प्रश्न है, खट्टे फल किस समय नहीं खाने चाहिए? तो रात को, रात को कभी भी आपको खट्टा फल नहीं खाना चाहिए। दसवां प्रश्न है, आइसक्रीम कब खाना चाहिए? तो इसका उत्तर है कभी नहीं खाना चाहिए, ये स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक है। ग्यारहवां प्रश्न है, फ्रिज से निकली हुई चीज कितनी देर बाद खानी चाहिए? तो कम से कम एक घंटे के बाद ही खाना चाहिए। बारहवां प्रश्न है, क्या कोल्ड ड्रिंक पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए? इसका उत्तर है कोल्ड ड्रिंक्स कभी नहीं पीना चाहिए। तेरहवां प्रश्न है, बना हुआ खाना कितनी देर तक खा लेना चाहिए? तो कोई भी खाना अगर बनता है तो उसको आप 40 मिनट के अंदर खा लीजिए, 40 मिनट के बाद खाना बासी हो जाता है, इसको नहीं खाना चाहिए। चौदहवां प्रश्न है, रात को खाना कितना खाना चाहिए? तो इसका उत्तर है 9 के बराबर खाना चाहिए। रात में बहुत ही थोड़ा खाना खाना चाहिए आपको, पेट भर करके रात में खाना कभी नहीं खाना चाहिए। पंद्रहवां क्वेश्चन है, पानी खाना खाने के कितने समय पहले पी सकते हैं? तो इसका उत्तर है 48 मिनट पहले आप पानी पी सकते हैं खाना खाने से पहले। सोलहवां प्रश्न है, क्या रात को लस्सी पी सकते हैं? इसका उत्तर है नहीं, रात को आप लस्सी नहीं पी सकते हैं। सत्रहवां प्रश्न है, सुबह नाश्ते के बाद आपको क्या करना चाहिए? तो इसका उत्तर है काम करना चाहिए। दोपहर को खाना खाने के बाद क्या करना चाहिए? इसका आंसर है, उत्तर है आराम करना चाहिए। और उन्नीसवां क्वेश्चन है, रात को खाना खाने के बाद आपको क्या करना चाहिए? तो इसका उत्तर है कम से कम 500 कदम आपको अवश्य चलना चाहिए। खाना खाने के बाद हमेशा क्या करना चाहिए? इसका उत्तर है खाना खाने के बाद हमेशा वज्रासन करना चाहिए। यह एक आसन है जिसका नाम है वज्रासन, ये आपको अवश्य करना चाहिए। खाना खाने के बाद वज्रासन कितना देर करना चाहिए? तो कम से कम 5 से 10 मिनट तक आप वज्रासन कर सकते हैं। अब जो बाईसवां प्रश्न है, सुबह उठकर अपने आंख में आपको क्या डालना चाहिए? तो इसका उत्तर है ठंडा पानी डालना चाहिए। तेईसवां क्वेश्चन है, रात को किस समय तक सो जाना चाहिए? तो इसका उत्तर है 9 बजे तक आपको सो जाना चाहिए। चौबीसवां प्रश्न है, तीन ऐसे जहर का नाम बताइए जो आपको बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। तो इसका उत्तर है चीनी, मैदा और सफ़ेद नमक। ये तीन जहर आयुर्वेद में बताए गए हैं। इसका सेवन आप जितना कम करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। तो आज मैंने आपको बताई कि खाना खाने से पहले आपको क्या ध्यान रखना है शास्त्र के हिसाब से और आयुर्वेद के हिसाब से भी आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर फॉलो करें, अपने दोस्तों सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन उपाय को करते हैं, इन चीज़ों को जान करके खाना खाते हैं तो उसके जीवन में भी कभी धन की कमी नहीं रहेगी और स्वास्थ्य भी हमेशा अच्छा रहेगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।